हेलो नमस्कार दोस्तों। आ, कुछ लोग हमेशा parishthiti ko dosh देते हैं। आ, ऐसा कई बार हम आप कोई भी कर सकते हैं। तो आइए हम इसे इस मोटिवेशनल कहानी के माध्यम से समझते हैं। आइए शुरू करते हैं। काफ़ी समय पहले की बात है दोस्तों, एक आदमी रेगिस्तान में फंस गया था। वह मन ही मन अपने आप को बोल रहा था कि यह कितनी अच्छी और सुंदर जगह है, अगर यहाँ पर पानी होता तो यहाँ पर कितने अच्छे अच्छे पेड़ उग रहे होते, यह आ, कितने अच्छे जगह में आता और यहाँ लोग घूमने आते। मतलब ब्लेम कर रहा था कि यह होता तो वह होता और ऐसा होता तो शायद वैसा होता। ऊपर वाला देख रहा था। अब उस इंसान ने सोचा यहाँ पर पानी नहीं दिख रहा है। उसको थोड़ी देर आगे जाने के बाद एक कुआँ दिखाई दिया जो कि पानी से लबालब भरा हुआ था। काफ़ी देर तक विचार विमर्श करता रहा खुद से। फिर बाद में उसको वहाँ पर एक रस्सी और बाल्टी दिखाई दी। इसके बाद कहीं से एक पर्ची उड़कर उसके सामने आती है जिसमें लिखा हुआ रहता है कि तुमने कहा था कि यहाँ पानी का कोई स्रोत नहीं है, अब जाओ तुम्हारे पास पानी का भी स्रोत है, तुम चाहो तो यहाँ पौधा लगा सकते हो। मगर दोस्तों वह वहाँ से चला जाता है। धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों इस कहानी से तो यही लगता है कि कुछ लोग parishthiti ko dosh देना जानते हैं। अगर उनके पास उपयुक्त स्रोत हो तो यह parishthiti को नहीं बदल सकते, सिर्फ वह ब्लेम करना जानते हैं। लेकिन हमें ऐसा नहीं बनना है दोस्तों। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि अगर आप जान चाहते हो कि परिस्थितियाँ बदले और आपको अगर उस, उसके लायक उपयुक्त सोर्सेस मिलते हैं तो आप अपना एक परसेंट योगदान तो ज़रूर दे सकते हैं और हमें प्रयास अवश्य करना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।